पूरु चीफ सेक्रेट्री बीबी आई सुब्रमडियम को लेकर ओमर अब्दुल्ला हूँ, पत्रकार हूँ, हर एक अपनी अपनी तरह ट्वीट कर रहा है और ऐसा लग रहा है कि एक चीफ सेक्रेट्री ने इतना बवाल मचा दिया जमो कश्मीर में कि उनकी ट्रांसफर क्या हुई कि पूर मुख्य मंतरी और पूर केंद्रिय मंतरी ट्वीट पर ट्वीट कर रहे हैं एक ट्वीट किया, आज दूसरे ट्वीट कर दिया टाइम्सनाव के जम्मू ब्यरोचीफ प्रदीब दत्ता ने एक सवाल पूछा कि जम्मू कश्मीर में अजीब इस्थिती हो गई है एक पिधान, एक निशान और दो चीफ सेक्रेट्री चीफ सेक्रेट्री जो हैं, वो अभी भी ऑफिशल चीफ सेक्रेट्री के कार का इस्तमाल कर रहे हैं, वो अभी भी चीफ सेक्रेट्री के दफ्तर में बैठ रहे हैं और दूसरी तरफ से, जो जम्मू कश्मीर के चीफ सेक्रेट्री नियुक्त किये गए हैं वो अभी भी एफसी फिनांस के अपने कमरे से ऑपरेट कर रहे हैं उस पर मुर्बदुल्ला ने भी कह दिया कि अजीब औ गरीब इस्थिती है दो चीफ सेकेर्टरी जम्म कश्मीर के और एड्मिस्टरिशन भी दो भागों में बढ़ गई है एक वो लोग जो एक चीफ सेकेर्टरी के लॉयलिस्ट हैं और दूसरे वो लोग जो कामकाज करना चाहते हैं लेकिन परशान है कि जाएं तो जाएं कहां इन दो ट्वीट्स के बाद हमारा भी मन किया कि ज़रा मालूम करे इस्थिती क्या है क्या वाकई जो मीडिया में स्पेकुलेशन है कि धुंद यूद चल रहा है चल रहा था लेटनेट गवर्नर मनोज सिना और चीफ सेकेर्टरी बीवियार सुबर मनियम के बीच में उसका अंत हो गया अब जब मुकिश्मीर में एक ही पावर सेंटर होगा और उस पावर सेंटर का नाम होगा लेटनेट गवर्नर मनोज सिना ये सब बातें मीडिया में चल रही थी और साथ में हमने ये भी जानने की कोशिश की कि कि कितनी हकीकत और कितनी सदाकत है इस बात में कि जिमो कश्मीर के इस समय दो चीफ सेकेर्टरी है और जो एड्मिस् तोर पर ये लिखा गया था कि वो कुछ दिनों के लिए OST के तोर पर कॉमर्स डिपार्टमेंट में काम करेंगे और उसके बाद कॉमर्स मिनिस्ट्री के सेकेरिटरी के तोर पर वो काम करना शुरू करेंगे के अंदर में कॉमर्स मिनिस्ट्री के कॉमर्स डिपार्टमेंट के वो Secretary होंगे और उसके बाद एक order ग्रह मंत्राले ने इशू किया जिसमें ग्रह मंत्राले ने अरणुकुमार मेहता को जमो कश्मीर के चीफ सेक्रेटरी के तौर पर confirm किया लेकिन साथ में एक लाइन लिख दी कि वो उस दिन से जमो कश्मीर के चीफ सेक्रेटरी का कारेभार सभालेंगे जिस दिन BVR सुब्रमणियम चार्ज रिलिंक्विश करेंगे यान जिस दिन वो चार्ज दे देंगे अब ग्रह मंत्राले की चिथी भी आ गई और D.O.P.T. का order भी आ गया इस चिथी के आने के बाद और इस order के आने के बाद हमारी जानकारी के मताबिक चीफ सेक्रेटरी BVR सुब्रमणियम ने एक चिथी लिखी चिथी सरकार को लिखी अपनी और सरकार को ये कहा कि मुझे कॉमर्स डिपार्टमेट में OST के तौर पर एपॉइंट किया गया है और बाद में मैंने सेक्रेटरी के तौर पर वहाँ पर कारिभार संभालना है और म मैं 7 जून को जमो कश्मीर में चीफ सेक्रेटरी के तौर पर जो मैं कामकाज कर रहा हूँ उस कुर्शी को छोड़ दूँगा और उसके बाद में 10 दिन की चुट्टी पर चला जाओंगा और 17 तारीख को कॉमर्स डिपार्टमेंट में जाकर OST के तौर पर में कामकाज करना शुरू कर दूँगा और उसके बाद उस चिठी में ये बात भी लिखी कि जब तक मैं चार्ज रिलिंक्विश नहीं करता जब तक मैं जमो कश्मीर से चार्ज रिलिंक्विश करके नई दली नहीं जाता यानि 7 जून तक मेरी आप से गुजारिश है कि अरुन कुमार महता जिने जमो कश्मीर का चीफ सेक्रिटरी निक्ट किया गया है वो कामकाज संभालने और वो काम चीफ सेक्रिटरी के तौर पर तमाम काम जो भी उनको करने हैं जितने भी काम जमो कश्मीर में होने हैं जिन भी फाइल के ओपर सिगनेचर्स होने हैं या जो भी ही नहीं लिखी हमारी जानकारी के मताबिक 28 मई 2021 को चीफ सेकर्टरी अपॉइंटेड बीवीया चीफ सेकर्टरी अपॉइंटेड नाफ कीजएगा अरुन कुमार महता और चीफ सेकर्टरी बीवीया और सुब्रमारेम दोनों एक साथ लेटनेंट गवरनर मनोज सिना से मिलने क लेट चले गए मुलाकात के दौरान क्या कुछ हुआ ये बाते तो आधिकारिक नहीं हुई लेकिन सूतनों के मताबिके कहा जा रहा है कि वहाँ पर जब लेटनेर गवरनर से दोनों की मुलाकात हुई तो चीफ सेकर्टरी बीवीयार सुब्रमारेम ने साफ तोर पर ये कहा चूंकि मुझे अब कॉमर्स डिपार्टमेंट में OST के तोर पर एपॉइंट किया गया है साथ जून को मैं यहां से जमो कश्मीर से चार्ज दे कर दिल्ली चरा जाओंगा तब तक जाहिर सी बात है अब नए चीफ सेकर्टरी चूंकि अरुन कुमार महता को एपॉइंट कर मैं दीजिए जमो कश्मीर मैंने एक लंबा समय गुजारा है कुछ दिन मुझे दे दीजिए मैं चूंकि एक और बात PBR सुबर मर्यम के बारे में बहुत मशूर है कि वो एस्ट्रालोजी के उपर बहुत जदा विश्वास करते हैं सिर्फ एस्ट्रालोजी ही नहीं बलकि कि किस दिशा में उनका दफ्तर होगा? टेबल किस दिशा में लगेगा? कुरसी किस दिशा में लगेगी? वास्तु शास्तर के उपर भी बहुत जदा विश्वास करते हैं उसके चलते उनके लिए दिन और तित्री जूझ साथ दोजार इक्नी सबसे सही है उनके मताबक जो हमे है ये वास्तु शास्त्र एस्ट्रालोजी ये तमाम चीजें बड़ी इंट्रेस्ट की थी इसमें लोगों को बड़ी दिल्चस्पी थी जब बीवी आर सुबरमनें ने आज चीफ सेक्रेटरी जमो कश्मीर में जॉइन किया था शायद आपको याद नहीं होगा कुछ बड़े रेजिडेंसी रोड से सल्कुलर रोड से शिफ्ट किया है गांधी नगर और जब उन से पूछा गया कि शिफ्ट की वज़ा क्या है तो उन्होंने कहा कि वास्तु शास्त्र के एकॉर्डिंग जिस तरह की सिमिट्री उनको घर में चाहिए थी और जैसे वो रहना चाहते थे वो सेर्कुलर रोड के उपर जो चीफ सेकरिट्री का आवास बना हुआ है वहाँ पर वो सब चीज़े उनको मिल नहीं रही थी तो उसके चलते वो गांधी नगर चले गए और वो छोटे घर में रहना चाहते थे ज्यादा बड़े घर में नहीं रहना चाहते थे तो ये कु लेकिन जमो कश्मीर के पुलिटिकल सर्कल्स हों, सोशल सर्कल्स हों, मीडिया के सर्कल्स हों, कोई सर्कल ऐसा नहीं है जिस सर्कल में ये बात नहीं चल रही है कि लेटनेट गवर्नर मनोज सिना बाजी जीद गए हैं अब लेटनेट गवर्नर मनोज सिना एक अकेला पावर संत्री के कार्याले के साथ था इस वज़ा से वो बहुत पावफुल थे अपनी मनवानी करते थे किसी की नहीं सुनते थे और इसी चीज़ से लेफटेंट गवर्नर मनोज सिन्हा भी परिशान थे इसी के चलते ये मैं बता रहा हूं कि ये चल रहा है इसमें सत्य है या नहीं ह है वो टटोलना वो समझना वो आप तक सत्य है या नहीं है पर ये अफ़ा चल रही है उसके बाद लेफटेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने कहा कि मेरे लिए जमो कश्मीर में काम करना संभव नहीं है क्योंकि चीफ सेक्रेटरी जो है वो बहुत बड़ा पावर सेंटर बन च हैं अगर आप जमो कश्मीर में चाहते हैं मैं कोई बड़ा बड़ाव लाओं तो उस बड़े बड़ाव के लिए बड़ा जरूरी है कि जमो कश्मीर में एक ही पावर सेंटर रहे अब इसमें सत्य कितना है वो तो आने वाले वक्त में ये चीज़ें पबलिक होंगी ही अगर इसमें कोई सचाई होगी लेकिन जहां तक चीफ सेकेटरी बीवी आर सुबरमाणियम का तालुक है और उनके कामकाज का तालुक है मैं पहले भी कह चुका आज फिर कहूंगा इतिहास बीवी आर सुबरमाणियम को जमो कश्मीर में कभी नहीं बुला सकता इसलिए नहीं बुला सकता कि उक्षी 320 हो 35 हो जमो कश्मीर में बगट बड़े राज़िक बदलाव जो पिछले तीन साल में आये उन बड़े बड़े राज़िक बदलाव के समय में जमो कश्मीर का चीफ सेकरेटरी कौन था यह जरू पोछा जा जाएगा चीफ सेक्रेटरी थे BVR सुब्रमनियम अब नेताओं को जिस चीफ सेक्रेटरी में इतनी ज्यादा दिल्चस्पी है कि वो उस चीफ सेक्रेटरी को लेकर ट्वीट पे ट्वीट कर रहे हैं साफ तोर पर आप समझ सकते हैं कि चीफ सेक्रेटरी कितने important रहे होंगे दूसरी बात क्या administration दो भागों में बटी हुई है हमें सिवल सचवाले में जाके ऐसा कोई निशान नहीं मिला जो निशान ये बताता हो कि सिवल सचवाले में सिवल सचवाले दो तरह के officers में बटा हुआ एक वो officers जिनकी loyalty PBR सुब्रमनियम के साथ है और एक वो officers जिनकी loyalty अरुन मेहता के साथ है मैं आपको पहले ही बता चुका 28 माई 2021 दोनों IS officer PBR सुब्रमनियम भी और अरुन कुमार मेहता भी left net governor से मिलने गए जब मिलने गए तो बाहर भी वो साथ आए और उसके बाद से लेकर 31 माई को जो order issue हुआ उस order के issue होने से पहले ही Chief Secretary BBR सुब्रमनियम एक चिठी left net governor को थमा कर आये थे जिसमें उन्हें ये कहा था कि अरुन कुमार मेहता को 7 जून से पहले ही कामकार शुरू कर लेना चाहिए मैं 7 जून तक जमो कश्मीर में इसलिए रहूँगा क्योंकि साथ जून की तिथी मेरे ले ठीक है लेकिन बात का अफसाना जमो कश्मीर में बन गया अब जिससे मैं कह रहा था कि क्या administration दो भागों में बटी हुई है Chief Secretary BBR सुब्रमनियम का पूरा स्टाफ सरनगर में है अरुन कुमार मेहता शुरनगर है अरुन कुमार मेहता की इस समय जो स्टाफ पहले Chief Secretary BBR सुब्रमनियम के साथ काम कर रहा था इस समय वो अरुन कुमार मेहता के साथ काम कर रहा है दूसरी बड़ी बात Administrative Secretaries दो भागों में बटे हुए है Administrative Secretaries 31 मई 2021 से नए Chief Secretary आरुन कुमार मेहता को रिपोर्ट करना शुरू हुए है आरुन कुमार मेहता पूरी तरीके से Administration को संभालना शुरू कर गए है 31 मई 2021 से और तीसरी सबसे बड़ी बात कि सिवल सच्ची वाले शुरनगर में जाकर आरुन कुमार मेहता ने वहाँ पर Administrative Secretaries की वहाँ से मीटिंग ली और उस मीटिंग में Chief Secretary BVR सुबरमणयम भी चूंकि वो अभी तक जमो कश्मीर की Chief Secretary है चार्ड उन्हें रिलिंक्विश नहीं किया है उस नाते उन्हें वो मीटिंग अटेंड की लेकिन बाकी तमाम Administrative Secretaries ने मीटिंग को अटेंड इसलिए किया क्योंकि मीटिंग बुलाई थी Chief Secretary अरुन कुमार महता ने यानि बात साफ है हो गई कि पूरू Chief Secretary BVR सुबरमणयम Astrology और वासुर शास्तर में यकीन रखते हैं उसके चलते साथ जून को जो मकश्मीर से चार दिल्ली की तरफ रवाना हो जाएंगे बात इतनी थी लेकिन बात का अफसाना बन गया मगर नेताओं की और अलग-अलग लोगों की जो दिल्चस्पी BVR सुबरमणयम में है वो साफ तोर पर ये दर्शाती है कि कुछ तो है जो BVR सुबरमणयम जो मकश्मीर में करके गए है कोई बात तो है जो उनकी चुभी है लोगों को चुभी इतनी ज्यादा है चुबन इतनी ज्यादा है कि ट्वीट पर ट्वीट कर जा रहे है